चलिए तो फिर शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं starteck finance ltd को। इनको अपन ने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। करंट प्राइस चल रही है थ्री फोर्टी फोर रुपीज़ की और बुक वैल्यू हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ की। NBFC रजिस्टर्ड एक कंपनी है ये, बेसिकली NBFC RBI के साथ रजिस्टर्ड है। NBFC जो होता है basically non banking financial corporation है और इनका जो बेसिकली काम है वो हाउसिंग finance और लोन्स और स्मॉल कॉरपोरेशंस को लोन वगैरह देने का काम करते हैं ये, और एमएसएमईज को लोन देने का काम करते हैं। तो ये इनका बिजनेस मॉडल है। अब चलिए देखते हैं अपन इनकी जो अभी प्रोज एंड कॉन्स में पहले कॉन्स देख लेते हैं। तो company has delivered poor sales growth of 7.15% over past five years. माने जो सेल्स ग्रोथ है वो मात्र 7.15% की है पाँच साल से। टैक्स रेट कम है और कंपनी के जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो भी लो है, 13.1% का लास्ट थ्री ईयर्स है। अर्निंग्स में अदर इनकम इंक्लूडेड है 13.7 करोड़ की। प्रोज की बात करें तो कंपनी ने अच्छा क्वार्टर दिया है और कंपनी ने जो है गुड प्रॉफिट ग्रोथ दिखाई है 58.8% की, सी ए जो है 58.8% C A G R last five year से। अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ अगर अपन यहाँ पर देखें तो सेल्स ग्रोथ ऑल दो पुअर है, लेकिन कंपनी के जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो अच्छी है लास्ट फाइव ईयर से। अब अपन अपना एनालिसिस करते हैं, इन्होंने अपनी तरफ से बता दिया। अगर अपन यहाँ देखें तो लगातार हर क्वार्टर इनका प्रॉफिटेबल है, जो कि अच्छी बात है। इस क्वार्टर में इनको 7.42 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, उसके पहले 2.29 करोड़ का प्रॉफिट था, उसके पहले 15.02 करोड़ का प्रॉफिट था। तो कंपनी लगातार हर क्वार्टर में प्रॉफिटेबल है। अब अगर यहाँ ईयर बाय ईयर बेसिस पर देखें अपन तो सबसे ज़्यादा 22 करोड़ का, यानी ग्रेजुअल ग्रोथ हो रही है। तो ग्रेजुअल तो नहीं बोलना चाहिए, पहले जो इनके हाईएस्ट था वो 2021 में 38 करोड़ का प्रॉफिट था, उससे सेकंड हाईएस्ट जो है 22 करोड़ अभी 2023 का है, और उसके पहले जो है 10 करोड़ का प्रॉफिट था 2022 में। तो चलिए लगातार यहाँ प्रॉफिट में भी है कंपनी। अब चलिए और देखते हैं कैश फ्लो की बात करें तो ज़ीरो है कैश फ्लो, पूरा बैलेंस आउट है। उसके पहले नेगेटिव कैश फ्लो था माइनस फोर करोड़ का, अभी इस बार जीरो करोड़ जीरो है। उसके पहले माइनस फोर करोड़, फिर माइनस वन करोड़ और उसके पहले पॉजिटिव कैश फ्लो था 2020 में। अब चलिए देख लेते हैं अपन, इनका जो हाईएस्ट पॉजिटिव कैश फ्लो है वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से आ रहा है। अब चलिए और देखते हैं। अब यहाँ पे पैटर्न की बात करें, यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। प्रमोटर होल्डिंग जो है 71.68% की है, गवर्नमेंट होल्डिंग कुछ भी नहीं है, पब्लिक होल्डिंग 28.32% की है। अब अगर अपन मार्च 2023 में देखें यहाँ पे तो 71.52 से बढ़ करके 71.68%, तो बढ़ा रहे हैं यहाँ पे प्रमोटर अपनी होल्डिंग को, जो कि अच्छी बात है, लगातार यहाँ पे बढ़ा रहे हैं। बल्कि अगर अपन देखें तो 2017 में 64.79 था, उसके बाद फिर 65.38% हुआ 2020 में, फिर 2021 में सीधा 70.32%, फिर 2022 में 71.05%, फिर 2023 में 71.52%, ये मार्च 2023 में, उसके बाद मार्च, उसके बाद फिर सितंबर 2023 में 71.68%, तो लगातार बढ़ा रहे हैं, अच्छी बात है। अब चलिए देखते हैं अपन अगर अपन रैलीज की बात करें तो अच्छी खासी रैली हो चुकी है इसमें, 19.99% की रैली की है इस ट्रेडिंग सेशन में और अच्छा खासा ब्रेकआउट हो चुका है। काफ़ी समय तक कंसोलिडेशन, काफ़ी समय तो भी नहीं बोलना चाहिए एक्चुअली में, अगर अपन इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से देखें तो 2022 से ही हो, हो रहा है। 2022 से जो फिर फॉल हुआ और उसके बाद फिर एक रेंज बाउंड रहा, कंसोलिडेट करता रहा, फॉल होता रहा। उसके बाद फिर एक बार इसने रैली लेनी शुरू की। और अगर अपन रैलीज की बात करें तो नवंबर से जो शुरू हुई है रैली, कुछ समय के बाद ही अच्छी खासी दोबारा एक बार रैली हो गई। तो इसमें क्या है, थोड़ा सा अपने लिए व्यू बनाना डिफ़िकल्ट है क्योंकि अपने को कोई प्रीवियस लेवल्स नहीं है, मगर अपन एक व्यू उसमें बनाते हैं और सेफली एंट्री या फिर एग्जिट करने के लिए अगर अपने को मिलता है तो अपन मिनिमम डैमेज के साथ एग्जिट कर पाएँ। तो 350 के ऊपर ही हम कुछ भी प्लान करेंगे, 350 के ऊपर। और एसएल जो है इसमें ज़्यादातर हमारा जो एसएल रहता है, अगर 300 का है तो 3 रुपये का एसएल, 100 का है तो 1 रुपये का एसएल, इस तरीके से अराउंड 1% का एसएल हम लेकर के चलेंगे, उससे ज़्यादा का नहीं। और बस इसमें इतना ही है और 350 के ऊपर ही हम कुछ भी प्लान करेंगे। तो फिर चलिए फिर देखते हैं। अच्छी खासी रैलीज हो चुकी हैं, कंपनी के फाइनेंसेस वगैरह अच्छे हैं, मगर अब देखते हैं। और अच्छा, अपने आजकल हमने एक नई चीज़ इसमें ऐड की हुई है, आप लोगों को आगे चल करके इनके बारे में बताएंगे, intrinsic value and Graham number. तो अगर अपन अभी की 344 की प्राइस देखें, हालांकि ये कोई ऐसे बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं रहते, लेकिन काफ़ी लोग इसको फॉलो करते हैं। तो यहाँ देखें तो ग्राहम नंबर के भी ऊपर निकल चुके हैं लेवल्स और इंट्रिंसिक वैल्यू के भी ऊपर निकल चुके हैं। इंट्रिंसिक वैल्यू को कैलकुलेट करने का अलग-अलग तरीके हैं, किसी दिन अपन डिस्कस कर लेंगे इसको। अदर देन that बाकी अभी के लिए तो हम 350 के ऊपर ही कोई व्यू बनाएंगे। तो इतना ही है, फिर नेक्स्ट मिलते हैं। ओके।